नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है संजय और आप देख रहे हैं Prince Computer Center के यूट्यूब चैनल को। दोस्तों, इस video में हम बात करने वाले हैं कि किस प्रकार अपने एक photoshop में प्रोफेशनल thumbnail बना सकते हैं, क्योंकि आपने देखा होगा कि यूट्यूब पे जितने भी वीडियो होते हैं उसमें एक अच्छा thumbnail होना बहुत ज़रूरी है। तो इस video में हम बात करने वाले हैं कि कितनी अपने thumbnail की रेजुलेशन होनी चाहिए, कितनी अपनी thumbnail की साइज़ होनी चाहिए जिससे अपने पूरी स्क्रीन पे thumbnail दिखाई दे। तो thumbnail से संबंधित सभी प्रकार की जानकारी आपको इस video में मिलने वाली है। तो दोस्तों, सबसे पहले अपन photoshop में thumbnail के लिए एक नया पेज इंसर्ट करेंगे। न्यू पेज लेने के लिए या तो आपको कीबोर्ड से कंट्रोल एन प्रेस करना है, इसके अलावा फाइल मेन्यू में जाके यहाँ पे न्यू पे भी आप क्लिक कर सकते हो। तो अपन कंट्रोल एन प्रेस करते हैं। जैसे कंट्रोल एन प्रेस करेंगे तो ये विंडो अपने सामने ओपन होगी। इसमें सबसे पहले आप जो भी फोटो बनाना चाहते हो, किस नाम से रखना चाहते हो, नाम आपको टाइप करना है। जैसे अपन यहाँ पे वाई टी thumbnail टाइप कर देते हैं। उसके बाद में आपको यहाँ पे देखो नीचे साइज सेट करनी है कि आपका जो thumbnail है वो किस साइज का होना चाहिए। तो अपन यहाँ पे देखो साइज पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे अलग अलग साइज होती है, टू बाई थ्री है, फोर बाई सिक्स है, इसके अलावा यहाँ पे लेटर है, लीगल है, ये अलग अलग साइज होती है। thumbnail बनाने के लिए साइज सेट करनी है तो thumbnail के लिए जो सबसे अच्छी साइज होती है ये उन्नीस सौ बीस इंटू एक हज़ार अस्सी पिक्सल की होती है। इसको अपन सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे नीचे आके रेजुलेशन पे क्लिक करना है और यहाँ पे रेजुलेशन तीन सौ कर देंगे, क्योंकि जितनी ज़्यादा रेजुलेशन होगा उतनी ही अपनी क्लियर thumbnail दिखाई देगा। अपन यहाँ पे क्लिक करने के बाद में आपको आर जी बी कलर सेलेक्ट करना है और यहाँ से ओके पे क्लिक करना है। जैसे आप ओके करोगे तो यहाँ पे देखो अपने जो साइज सेट की थी उस साइज में आपका एक न्यू पेज क्रिएट हो गया। न्यू पेज क्रिएट होने के बाद में आपको इसको मैक्सिमाइज करना है और यहाँ पे आना है लेयर पे। देखो सबसे इंपॉर्टेंट यूज होता है लेयर का photoshop में। तो अपन सबसे पहले यहाँ से एक न्यू लेयर इंसर्ट करेंगे, क्योंकि photoshop में thumbnail बनाना है तो अपन जो जो वर्क करेंगे वो अलग अलग लेयर पे करेंगे, क्योंकि उनको अपन कस्टमाइज कर सके। न्यू लेयर इंसर्ट करने के बाद में आप जो भी thumbnail बनाना चाहते हो उसके अपन सबसे पहले बॉर्डर लगाएंगे। बॉर्डर लगाने के लिए आपको न्यू लेयर पे क्लिक करना है। उसके बाद में कंट्रोल ए प्रेस करना है, पूरा डॉक्यूमेंट सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद में यहाँ पे आना है सेलेक्ट पे और यहाँ पे क्लिक करना है मॉडिफाई पे। मॉडिफाई पे जैसे आओगे तो यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा आपको बॉर्डर का, तो बॉर्डर पे क्लिक करना है। जितने पिक्सल का बॉर्डर देना चाहते हो उतने पिक्सल यहाँ पे टाइप करने हैं। तो अपन को thumbnail में लगभग बीस पिक्सल का बॉर्डर देना होता है, तो अपन बीस भी कर सकते हैं, पच्चीस भी कर सकते हैं। यहाँ पे अपन बीस या पच्चीस पिक्सल टाइप कर देते हैं और उसके बाद में ओके करना है। जैसे अपन ओके करेंगे तो यहाँ पे देखो चारों ओर का एरिया ऑटोमेटिक थोड़ा सा अंदर की साइड में सेलेक्ट हो गया। उसके बाद में जो भी बॉर्डर सेलेक्ट हुआ है उस बॉर्डर को कलर देना हो तो अपन को यहाँ पे देखो नीचे वाला तो बैकग्राउंड कलर होता है, ऊपर वाले को बोलते हैं फोरग्राउंड कलर। तो फोरग्राउंड कलर में क्लिक करना है और किस प्रकार का कलर आप देना चाहते हो वो कलर सेलेक्ट करेंगे और सेलेक्ट करने के बाद में आपको ओके पे क्लिक करना है। जैसे ही ओके पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखो फोरग्राउंड कलर सेलेक्ट हो गया है और जो भी फोरग्राउंड में कलर है वो फिल करना हो तो आपको अल्टर के साथ में कीबोर्ड में डिलीट प्रेस करना है। जैसे ही अल्टर डिलीट प्रेस करेंगे तो यहाँ पे देखो ऑटोमेटिक अपना बॉर्डर लग गया। उसके बाद में आपको कंट्रोल डी प्रेस करके जो भी सेलेक्ट है उसको अनसेलेक्ट करना है। अभी तक देखो अपन ने एक प्रोसेस की है कि अपने जो भी thumbnail है उसको बॉर्डर लगाए है। बॉर्डर लगाने के बाद में आपको वापस न्यू लेयर इंसर्ट करना है, क्योंकि अपन जितना भी वर्क करने वाले हैं वो अलग अलग लेयर पे करने वाले हैं। तो अपन यहाँ से न्यू लेयर इंसर्ट करते हैं। न्यू लेयर इंसर्ट करने के बाद में आपको यहाँ पे टूल बॉक्स में एक नंबर जो रेक्टेंगल मार्की टूल होता है उसको सेलेक्ट करना है और आपको यहाँ पे ऊपर की साइड में एरिया सेलेक्ट करना है जितनी दूर में अपन इसका टाइटल रखने वाले हैं। तो अपन इतना एरिया सेलेक्ट कर देते हैं और इस एरिया में जो भी आप कलर फिल करने वाले हो वो आपको यहाँ पे फोरग्राउंड कलर पे क्लिक करना है और कलर सेलेक्ट करना है। अपन मान लो ये कलर रखना चाहते हैं, दूसरा कलर रखना है तो वो भी आप सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद में ओके करना है। ओके करने के बाद में आपको यहाँ पे कलर फिल करना है तो आपको शॉर्ट की बताई थी मैंने, अल्टर के साथ में डिलीट प्रेस करना है। जैसे अल्टर डिलीट प्रेस करोगे तो यहाँ पे देखो अपना कलर फिल हो गया। तो जो भी अपना हाइड हुआ है बॉर्डर उसको ऊपर लेके आना है तो अपन को यहाँ पे देखो लेयर सेलेक्ट करनी है। बॉर्डर वाली लेयर सेलेक्ट है तब तो अपन अलग शॉर्ट की यूज करेंगे। अगर अपन ने जो नया सेलेक्ट किया एरिया वो सेलेक्ट है तो अपन ऊपर वाली लेयर को सेलेक्ट करते हैं। इसके लिए आपको कंट्रोल के साथ में शिफ्ट दबाना है और यहाँ पे जो बड़ा कोष्टक स्टार्ट होता है वो बटन आपको प्रेस करना है। जैसे ही वो प्रेस करोगे तो यहाँ पे देखो अपना जो बॉर्डर लगाया हुआ था वो एकदम बाहर की साइड दिखाई दे रहा है। अब आपने जो भी सेलेक्ट कर रखा है उसको अनसेलेक्ट करना है तो कंट्रोल डी प्रेस करते हैं। उसके बाद में आपको डॉक्यूमेंट का टाइटल यहाँ पे टाइप करना है, क्योंकि जो अपनी इंपॉर्टेंट चीज़ होगी वो बाहर की साइड में दिखाई देनी चाहिए, बड़े अक्षरों में दिखाई देनी चाहिए। तो अपन यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स पे आएंगे और टेक्स्ट बॉक्स पे आपको ड्रॉ नहीं करना है, एक जगह पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही देखो इस प्रकार की विंडो अपने सामने ओपन हो जाएगी। लेकिन टाइप करने से पहले आपको दो तीन सेटिंग करनी होती है, उस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि सबसे पहले तो यहाँ पे जो टेक्स्ट का कलर है वो कौन सा होना चाहिए, वो कलर अपन सेलेक्ट करते हैं। जैसे मान लो व्हाइट करना है तो व्हाइट कर सकते हो, ब्लैक करना है तो ब्लैक कर सकते हो। और उसके बाद में आपको ओके करना है। ओके करने के बाद में यहाँ पे देखो फॉन्ट का भी आपको ध्यान रखना है। इंग्लिश में टाइप करना है तो इंग्लिश का फॉन्ट होना चाहिए, हिंदी में टाइप करना है तो हिंदी का फॉन्ट होना चाहिए। तो उसके बाद में आपको टाइप करना है। टाइप अपना जो भी टाइटल होता है वो टाइप करेंगे। तो इस video में अपना टाइटल है कि अपन thumbnail kese banaye। तो अपन यहाँ पे टाइप करेंगे how to make thumbnail. अब देखो जो भी आपने टाइप किया वो अगर दूसरी साइड में जा रहा है तो अपन देखो माउस को जैसे नीचे लेके आएंगे तो यहाँ पे अपना माउस पॉइंटर चेंज होता है। उसके बाद में आप इसे ड्रॉ भी कर सकते हो। अभी तक देखो आपने जो भी ड्रॉ किया है वो साइज कम ज़्यादा हो रही है तो आपको या तो इंटर दबाना है या ओके दबाना है। उसके बाद में अपन साइज को एडजस्ट करेंगे। साइज एडजस्ट करने के लिए कंट्रोल टी प्रेस करेंगे। जैसे ही कंट्रोल टी प्रेस करेंगे तो उसके बाद में आपने जो भी टाइप किया उसकी साइज वगैरह अपने एडजस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ से नीचे कोने से पकड़ के इसको अपने एडजस्ट कर लेंगे। अगर आप चाहते हो कि इसका कलर ब्लैक है वो चेंज करना है तो वो चेंज भी कर सकते हो। चेंज करना है तो वापस यहाँ पे देखो टेक्स्ट बॉक्स वाला सेलेक्ट होना चाहिए और जहाँ पे भी आपने नाम लिख रखा है वहाँ पे डबल क्लिक करेंगे और इस एरिया को सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पे टेक्स्ट कलर पे आएंगे, कौन सा कलर आप देना चाहते हो सेलेक्ट करेंगे और ओके करेंगे। जैसे आप ओके करोगे तो यहाँ पे देखो आपका कलर चेंज हो गया और उसके बाद में यहाँ से आपको एक्सेप्ट करना है या ओके करना है। तो दोस्तों उसके बाद में अभी तक एक स्टेप अपनी कंप्लीट हो गई है। उसके बाद में अपन नेक्स्ट स्टेप में अपना या तो कोई लोगो है तो उसको इंसर्ट करने वाले हैं या अपने कोई फोटो वगैरह तो उसको इंसर्ट करने वाले हैं। तो उसके लिए अपन इसको एक बार मिनिमाइज करते हैं और यहाँ पे इंसर्ट करते हैं जो भी अपना लोगो है या फोटो है उसको। तो यहाँ पे अपन सबसे पहले कोई भी लोगो या फोटो इंसर्ट कर लेते हैं। तो ये अपने सामने एक पीएनजी फोटो पहले से बनाई हुई होनी चाहिए, अगर लोगो है तो वो भी पीएनजी में होना चाहिए। तो ये अपनी फोटो है, इसको अपन डबल क्लिक करके ओपन कर लेते हैं। और ओपन करने के बाद में इसको मूव करना है तो यहाँ पे मूव टूल सेलेक्ट करेंगे या कीबोर्ड से we press करेंगे। उसके बाद में फोटो पे क्लिक करेंगे और लेफ्ट बटन को दबाते हुए अपने वाले जो पेज है उस पर लेके आना है। उसके बाद में वापस इसको मैक्सिमाइज करना है और यहाँ पे जो भी फोटो इंसर्ट किया उसको एक कोने में सेलेक्ट करना है। अब आपको कीबोर्ड से कंट्रोल टी प्रेस करना है। कंट्रोल टी प्रेस करने से अपन फोटो की साइज़ वगैरह कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन ध्यान आपको ये रखना है कि साइज़ कम ज़्यादा करते हो तो या तो आपको शिफ्ट के साथ में साइज़ कम ज़्यादा करनी है। इसके अलावा आप यहाँ पे देखो ये जो एक लॉक का ऑप्शन आता है इसको भी अपने यहाँ से लॉक कर सकते हैं। लॉक करने के बाद में देखो आपकी जो भी फोटो है उसका रेजुलेशन ख़राब नहीं होगा, मतलब अपनी लंबाई बढ़ रही है तो साथ में चौड़ाई भी ऑटोमेटिक बढ़ेगी। तो ये लॉक आपकी विंडो होनी चाहिए और उसके बाद में आपको यहाँ पे एडजस्ट करना है और आपको करना है ओके। जैसे ही ओके करेंगे तो यहाँ पे देखो अपनी फोटो एडजस्ट हो गई। अभी तक देखो अपन ने दो स्टेप कंप्लीट किए। नेक्स्ट स्टेप में अपन देखने वाले हैं कि अपन जो thumbnail बना रहे हो किससे संबंधित है, उसकी कोई भी स्क्रीनशॉट हो सकती है या उससे संबंधित कोई कंटेंट हो सकता है, वो अपन अपने thumbnail में इंसर्ट करेंगे क्योंकि उसको भी दिखाना बहुत ज़रूरी है। तो अपन यहाँ से एक बार इसको वापस मिनिमाइज करते हैं। तो उसके लिए एक तो यहाँ पे अपना पुराना thumbnail बनाया हुआ है, इसको अपन मूव कर सकते हैं। मूव करने के लिए अपन वापस मूव टूल पे आएंगे और यहाँ से इसको मूव करके अपने वाले thumbnail पे लेके आ जाएंगे। और यहाँ पे लाने के बाद में आपको पिछले वाले thumbnail को हटा देना है और इस thumbnail को वापस मैक्सिमाइज करना है। अब आपको कंट्रोल टी प्रेस करना है और यहाँ से इस विंडो को लॉक कर देना है क्योंकि आप जो भी साइज़ वगैरह कम ज़्यादा करते हो, क्योंकि आप साइज़ वगैरह कम ज़्यादा करते हो तो उसकी विड्थ और हाइट मेंटेन रहनी चाहिए। तो इसको अपन यहाँ से लॉक रखेंगे और उसके बाद में इसकी साइज़ अपन यहाँ से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो अपन ने एक तो ये thumbnail लगा दिया, एक दो और भी आप इंसर्ट कर सकते हो, जैसे एक thumbnail और अपने इंसर्ट कर देते हैं। तो इसी प्रकार का अपन एक thumbnail और इंसर्ट करेंगे तो वापस इसको मिनिमाइज करेंगे, पिछले वाले thumbnail को अपन यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। उसके बाद में न्यू पिक्चर इंसर्ट करने के लिए डबल क्लिक करेंगे या कंट्रोल ओ करेंगे और यहाँ से कोई भी फोटो अपन इंसर्ट कर सकते हैं। तो अपने पास में एक ये विंडो है तो इसको भी अपन इंसर्ट कर सकते हैं। तो इस पर डबल क्लिक करेंगे और डबल क्लिक करते ही यहाँ पे देखो अपने पेज में इंसर्ट हो जाएगा। अब देखो अभी तक अपन ने जो thumbnail बना रखा है उस thumbnail को इंसर्ट करना है तो यहाँ पे ध्यान देना है कि ये अलग-अलग लेयर में दिखाई दे रहा है, लेकिन आपको इसको एक ही लेयर में लेके आना है। तो इस लेयर को एक करने के लिए कंट्रोल शिफ्ट ई प्रेस करते हैं। जैसे अपन कंट्रोल शिफ्ट ई प्रेस करते हैं तो जितनी भी अपनी लेयर है वो एक लेयर में कन्वर्ट हो जाएगी और उसके बाद में आप मूव टूल पे क्लिक करोगे और यहाँ से अपने वाले thumbnail भी इंसर्ट कर सकते हो। इंसर्ट करने के बाद में अपना जो मेन thumbnail है उसकी साइज बढ़ाएंगे, कंट्रोल टी प्रेस करेंगे और यहाँ से इसको लॉक करेंगे। लॉक करने के बाद में इसकी साइज मेंटेन कर सकते हो। साइज मेंटेन करते समय आपको ध्यान देना है कि ऊपर वाला जितना साइज में thumbnail है उतनी साइज में अपना नीचे वाला thumbnail भी होना चाहिए, क्योंकि सेम कंटेंट अपन डाल रहे हैं तो एक ही साइज में अपना कंटेंट होगा तभी अपना कंटेंट अच्छा लगेगा। तो अपन ने अभी दो thumbnail लगा दिए। तो इस thumbnail में आपको पता चल रहा है कि अपन जो वीडियो बना रहे हो किससे संबंधित है या अपना thumbnail किस चीज़ से संबंधित है। उसके बाद में यहाँ पे कोई भी अपन को एरो वगैरह दिखाना है, जैसे यहाँ पे ये एरो लगाया हुआ है, इसमें बता रहा है कि विंडो टेन में जो अपडेट होता है उसको डिसेबल कैसे करें, तो यहाँ पे एरो का सिंबल दिखाया हुआ है। तो इस प्रकार के आप भी कोई सिंबल इंसर्ट कर सकते हो। सिंबल लगाने के लिए आपको यहाँ पे पीएनजी फोटो में कोई भी सिंबल इंसर्ट करना है। जैसे अपने पास में ये सिंबल है, इसको डबल क्लिक करके ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद में अपने फोटो में मूव करेंगे और मूव करने के बाद में वापस कंट्रोल टी प्रेस करना है। उसके बाद में आपको यहाँ से जो भी thumbnail है उसकी साइज वगैरह मेंटेन करनी है, तो अपन यहाँ से साइज वगैरह को कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। उसके बाद में इसको ड्रे करके यहाँ पे अपन लगाएंगे। इसको घुमाना हो तो बाहर कर्सर को लेके जाना है, इस प्रकार अपन रोटेट भी कर सकते हैं। तो इस प्रकार आप कोई भी एरो वगैरह साइन इंसर्ट कर सकते हो। तो इस प्रकार अपन एरो इंसर्ट कर सकते हैं। उसके बाद में जैसे इस thumbnail में लिखा हुआ है कि पावर पॉइंट का संपूर्ण वीडियो या विंडो टेन है उसको डिसेबल कैसे करें, तो वो मैटर आप यहाँ पे टाइप कर सकते हो। टाइप करने के लिए वापस वही तरीका अपनाना आपको यहाँ पे टेक्स्ट पे आना है। यहाँ पे आपको हिंदी या इंग्लिश जिस लैंग्वेज में टाइप करना है वो लैंग्वेज अपन सेलेक्ट करेंगे। जैसे इसमें अपन हिंदी में टाइप करने वाले हैं तो हिंदी का कोई फॉन्ट सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में किस कलर में करना है तो वो कलर भी अपन सेलेक्ट कर सकते हैं और जहाँ पे टाइप करना है वहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद में जो भी साइज है उसको भी अपन यहाँ से मेंटेन कर सकते हैं और यहाँ पे अपन टाइप करेंगे। तो ये वीडियो अपन thumbnail से संबंधित बना रहे हैं तो यहाँ पे अपन कोई thumbnail से संबंधित मैटर टाइप करेंगे। जैसे अपन टाइप कर देते हैं youtube thumbnail kese banaye, तो अपन यहाँ पे सबसे पहले यूट्यूब नाम लिखना चाहते हैं, वो तो इंग्लिश में लिखना चाहते हैं तो इंग्लिश का कोई फॉन्ट सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में अपन टाइप करेंगे यूट्यूब और इंटर दबाएंगे। नीचे वाली लाइन पे अपन लिखेंगे youtube thumbnail और उसके बाद में वापस इंटर प्रेस करेंगे। और यहाँ पे अब अपन को हिंदी में टाइप करना है तो वापस इस पे आना है। हिंदी का कोई भी फॉन्ट अपन को सेलेक्ट करना है तो अपन हिंदी का फॉन्ट सेलेक्ट कर देते हैं और इसमें अपन टाइप कर देंगे youtube thumbnail kese banaye। तो अपन यहाँ पे टाइप करेंगे कैसे बनाए।
आपको अगर हिंदी टाइपिंग नहीं आती है तो आप गूगल इनपुट टूल के माध्यम से भी टाइप कर सकते हो या और भी कोई अलग अलग तरीके हैं, जैसे वर्ड में टाइप करके यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हो, उस प्रकार भी आप टाइप कर सकते हो। जो भी आपने नाम टाइप किया है उसको कई बार आपने देखा होगा कि छाया दी हुई मिलती है या अपन को यहाँ पे शेडो इफेक्ट दिया होता है, तो वो अपन कैसे देते हैं वो भी अपनी इस video में देखने वाले हैं। तो उसके लिए आपको यहाँ पे लेयर पे आना है, लेयर स्टाइल पे क्लिक करना है और लेयर स्टाइल में यहाँ पे जो भी ऑप्शन आ रहा है जैसे ड्रॉप शेडो है, कोई सा भी आप सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे अपन ड्रॉप शेडो पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे लेयर स्टाइल से संबंधित एक अलग से डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाता है। इसमें जो ड्रॉप शेडो है इसको तो आपको अनटिक करना है और नीचे नीचे देखो स्टॉक नाम से ऑप्शन आ रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है और इसको टिक करना है। इसको टिक करने के बाद में अपन यहाँ से देखो साइज अपन बढ़ाएंगे तो अपने आप देखो नीचे जो भी स्टॉक दिया हुआ है वो ऑटोमेटिक साइज बढ़ रही है। उसके बाद में उसका कलर भी चेंज कर सकते हैं, कलर पे क्लिक करना है और यहाँ से अपन नॉर्मल कलर सेलेक्ट करने के बाद में अपन ओके करेंगे। जैसे अपन ओके करेंगे तो यहाँ पे देखो बैकग्राउंड में अच्छा सा कलर आपको दिखाई दे रहा है। आप ब्लैक कलर, येलो कलर, कोई सा भी कलर यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। देखो नीचे ऑटोमेटिक यहाँ पे देखो कलर चेंज हो रहा है। आप जो भी कलर सेलेक्ट कर रहे हो वो कलर ऑटोमेटिक यहाँ पे फिल हो रहा है। तो दोस्तों इस प्रकार आपको कोई शेडो इफेक्ट देना है या मान लो ड्रॉप शेडो देना है तो वो भी आप यहाँ से इंसर्ट कर सकते हो। इंसर्ट करने के बाद में आपको यहाँ पे साइज वगैरह मेंटेन रखनी है, जितनी साइज अच्छी लगी उतनी साइज अपन रख सकते हैं और ओके करना है। जैसे ओके करेंगे तो यहाँ पे देखो अपना जो भी टेक्स्ट लिखा हुआ था वो आसानी से अपन को दिखाई दे रहा है। यहाँ से मैक्सिमाइज करके अपन देख सकते हैं। तो दोस्तों एक अच्छा thumbnail इस प्रकार अपन ने बना लिया है। thumbnail बनाने के बाद में उस thumbnail को सेव करना होता है कि किस प्रकार अपन सेव करें जो अपन को एचडी में दिखाई दे तथा किस प्रकार की फाइल के रूप में आपको thumbnail सेव करना है। तो आप हमेशा कोई भी फाइल बनाते हो उसको सेव नहीं करोगे, यहाँ से फाइल में जाके सेव एज करना है। सेव एज करने के बाद में आपको यहाँ पे जो भी नाम से thumbnail बना रहे हो नाम टाइप करना है और यहाँ पे photoshop के रूप में अपन को नहीं करना है, अपन को पीएनजी के रूप में करना है। पीएनजी फॉर्मेट हमेशा एचडी फॉर्मेट होता है, अपन जेपीजी भी कर सकते हैं लेकिन जेपीजी से अच्छा अपन को दिखाई देता है पीएनजी फॉर्मेट, क्योंकि पीएनजी फॉर्मेट में जो भी फोटो अपन सेव करते हैं वो हमेशा एचडी में सेव होती है। और उसके बाद में thumbnail कहाँ पे आप सेव करना चाहते हो, जैसे डेस्कटॉप पे सेव करना है डेस्कटॉप पे क्लिक कर देते हैं और ओके करना है या सेव पे क्लिक करना है। जैसे अपन इंटर दबाएंगे या सेव पे क्लिक करेंगे तो आपका thumbnail ऑटोमेटिक सेव हो जाएगा और सेव होने के बाद में आप देख सकते हो कि किस प्रकार का अपना thumbnail दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे देखो एक अच्छा सा thumbnail अपन ने क्रिएट कर लिया है, तो यहाँ पे दिखाई दे रहा है एक अच्छा thumbnail. तो दोस्तों इस प्रकार के और भी वीडियो आप देखना चाहते हो तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाइए। दोस्तों इस प्रकार की और भी बहुत सारी वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर डाली हुई है तो आप उनको भी विजिट।